नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel kuwaleducation में। दोस्तों आज की इस सेशन में हम एक क्लास लेके आए हैं रीजनिंग की, जो सीईटी और एसएससी जीडी की जो एग्ज़ाम है, एसएससी सीएचएसएल की जो एग्ज़ाम है, उनके हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। इस क्लास में हम देखने वाले हैं कि जो सीरीज, जो टॉपिक है आपका, जो आपका टॉपिक का सीरीज, उससे किस टाइप के क्वेश्चन बनते, उससे किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इस सीरीज जो टॉपिक है उसकी हम एमसीक्यू करने वाले, उसके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस है उनको देखने वाले हैं कि इसके एग्जाम में जो क्वेश्चंस बनेंगे वो किस टाइप से आएंगे, कैसे उनको मेथड है, कैसे हम उसे सोल्व कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। तो दोस्तों हम चलते हैं आज का अपना जो पहला क्वेश्चन है उसकी तरफ देखते हैं। तो देखिएगा पहला क्वेश्चन है, एक सीरीज है तैंतीस अट्ठाईस चौबीस क्वेश्चन मार्क उन्नीस और अठारह। आपको टाइमर दिया जाएगा, आप फटाफट से कोशिश करें कि इस क्वेश्चन को आप जल्दी से जल्दी टाइम में, आप इस क्वेश्चन को जल्दी से जल्दी पंद्रह सेकंड में आप इसे सोल्व करने की कोशिश करें दोस्तों। पंद्रह सेकंड का टाइम है, फटाफट सभी लोग कमेंट में आंसर मेंशन करेंगे कि जो क्वेश्चन नंबर वन है उसका सही आंसर क्या होगा मेरे भाई। तैंतीस अट्ठाईस चौबीस क्वेश्चन मार्क उन्नीस और अठारह। ध्यान से देखें क्वेश्चन को, ध्यान से देखें और ध्यान से आप सभी लोग कमेंट में आंसर जरूर करें कि सही, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा मेरे भाई। ठीक है, तो जैसा कि हम देखते हैं, जैसा कि हम इसे देखते हैं, क्वेश्चन को देखना ध्यान से। क्वेश्चन को अगर हम ध्यान से पैटर्न समझते हैं तो इनके बीच का डिफरेंट कितना है मेरे भाई, चार का डिफरेंट। इनके बीच का जो डिफरेंट है वो कितना बन रहा है अपने पास में, चार। इनके आगे कितना डिफरेंट है, तीन। तो अब क्या हम इसे आगे चलाएंगे तो दो का डिफरेंट हो जाएगा, फिर एक का डिफरेंट हो जाएगा। देखो अट्ठारह में एक जोड़ा उन्नीस बना, उन्नीस में हमने क्या जोड़ा, दो जोड़ा, तो क्या बन जाएगा अपने पास में, बीस बन जाएगा, जो अपने पास ऑप्शन सी में क्या है अपना सही आंसर है। फटाफट से सभी लोग सेशन को लाइक कर दें, शेयर करें, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन आज के इस क्लास में हम देखने वाले हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड की भी देखने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर सेकंड आप एक बार देखें कि फटाफट से इसका आंसर क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो को देखने की कोशिश करें, फटाफट से देखें, कमेंट में क्वेश्चन, कमेंट में आंसर जरूर मेंशन करें। बहुत बढ़िया, ठीक है, समझना क्वेश्चन के पैटर्न को समझना, क्या इसमें हो रहा है वो सब चीजें आपको देखनी है। देखिएगा जो क्वेश्चन नंबर दो में हो रहा है, जो क्वेश्चन नंबर दो में हो रहा है वो ये है कि देखो छह और चार के बीच का डिफरेंट, क्वेश्चन आपसे कह रहा है छह और चार के बीच का डिफरेंट कितना है आपके पास में, चार। ठीक है, आगे आप दस और अट्ठारह के बीच का डिफरेंट कितना है आपके पास में, आठ। चौंतीस और अट्ठारह के बीच का डिफरेंट कितना है आपके पास में, सोलह। तो क्या ये दो से मल्टीप्लाई हो रहा है क्या? जैसे चार को मल्टीप्लाई किया दो से आठ, आठ ऐड किया, ठीक है, फिर आठ ऐड करने के बाद में आठ को गुणा किया दो से सोलह। अब सोलह को गुणा करेंगे अपन दो से बत्तीस, बत्तीस ऐड करेंगे अपन किसमें, चौंतीस में। चौंतीस में अगर हम ऐड करेंगे बत्तीस तो सही आंसर अपना क्या हो जाएगा, चौंसठ, जो अपने पास ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर चौंसठ, छत्तीस, चौंतीस में हम बत्तीस ऐड करेंगे, सोलह दूना बत्तीस, चौंसठ, सॉरी छियासठ होगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, छियासठ होगा, जो अपने पास ऑप्शन सी में क्या है, सही आंसर अपना होगा। चलो फटाफट से तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ें। सभी लोग क्वेश्चन नंबर तीन देखें। देखिए चार आठ बारह चौबीस छत्तीस, इसमें आगे ऐसा क्या होगा कि आपका क्वेश्चन बनेगा। फटाफट से सभी लोग बताएं। देखो आंसर मेंशन करें कमेंट में, ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेशन को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। देखिएगा अपने पास सीरीज बन रही है चार आठ बारह चौबीस छत्तीस, आगे है क्वेश्चन मार्क, आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या सही आंसर आपका होगा, ठीक है। देखिए इसमें जो पैटर्न लग रहा है, इसमें जो पैटर्न लग रहा है वो पैटर्न ये है, इसमें से जो पैटर्न लग रहा है आपका वो ये है। क्वेश्चन नंबर तीन देखना आप ध्यान से, क्वेश्चन नंबर तीन का देखना आप, क्वेश्चन नंबर तीन में अपने पास जो पैटर्न लग रहा है वो अपने पास क्वेश्चन है चार आठ बारह चौबीस और आगे बढ़ना है छत्तीस। देखिए हम क्या करेंगे, ये चार का संबंध आठ से भी है, बारह से भी, आप कैसे भी इसको कर सकते हैं। देखो लॉजिक लगना चाहिए और आपका ऑप्शन में जो आंसर है वो होना चाहिए, आप कैसे भी कुछ भी करके आप आंसर निकाल सकते हैं। देखिए इस चार को गुणा किया तीन से कितना बारह, इस बारह को भी गुणा किया तीन से कितना आ गया छत्तीस। ऐसे इस आठ को गुणा किया किससे, तीन से, आठ दो सोलह, आठ तीन चौबीस, चौबीस को गुणा किससे करेंगे अपन, तीन से, चौबीस को गुणा किया तीन से, अपने पास में क्या बन गया बहत्तर, जो अपने पास में ऑप्शन ए में क्या होगा अपना सही आंसर होगा। फटाफट से सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए। क्या चीजें समझ में आ रही है क्या सब लोगों को? देखिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर छह देखिए आप, इसमें क्या पैटर्न बन रहा है। क्वेश्चन नंबर छह में कोशिश करें कि क्या पैटर्न बन रहा है, तेईस उनतीस छत्तीस और चौवालीस, क्या पैटर्न बनेगा। सबसे पहले कुछ नहीं करना आपको, इसको स्टेप फॉर्म में कोशिश करें। इन दोनों के बीच का डिफरेंट कितना है, छह, इन दोनों के बीच का डिफरेंट कितना है, छह। आगे देखिएगा डिफरेंट कितना आ रहा है इन दोनों का, सात का। उनतीस और छत्तीस के अंदर डिफरेंट कितने का है, सात का। छत्तीस और चौवालीस के बीच में डिफरेंट कितना बन रहा है अपने पास में, आठ का बन रहा है क्या। तो आगे अगर मैं चौवालीस में नौ जोड़ दूंगा, अगर मैं चौवालीस में, अगर इस चौवालीस में मैं नौ जोड़ दूंगा, इस चौवालीस में अगर मैंने नौ जोड़ दिया तो अपने पास में तिरपन बना, अपने पास में क्या बना, तिरपन बना, जो अपने पास ऑप्शन में है क्या, यस अपने पास में है, तो सी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। सी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा।
ठीक है, सी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे वाला क्वेश्चन देखने की कोशिश करें, क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सात को देखने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है, देखो आपके पास में है दो, तीन, छः, पंद्रह और बयालीस। आगे है आपसे क्वेश्चन मार्क। देखो इनके बीच में संबंध निकाले, क्या संबंध बन रहा है आपको बताना है, इनके बीच में लॉजिक क्या लग रहा है। फटाफट से सभी लोग देखेंगे और क्वेश्चन नंबर सात में लॉजिक क्या लग रहा है। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बताएंगे एक बार सभी लोग कमेंट में, क्वेश्चन नंबर सात का आंसर मेंशन करें। ठीक है, डिफरेंट क्या है, देखो एक का डिफरेंट है यहाँ पे कितना है तीन, इनके बीच में कितना है नौ, इनके बीच में कितना है सत्ताईस। देखो अब अगर हम इस पैटर्न को देखते हैं ध्यान से तो अपने पास में कुछ चीजें आ रही, चीजें क्या है, देखो ये क्या है इसका तीन गुणा, इस तीन को मल्टीप्लाई किया किससे, तीन से नौ, नौ को मल्टीप्लाई किया सत्ताईस, सत्ताईस को मल्टीप्लाई करेंगे तीन से इक्यासी, और इक्यासी को क्या करना है आपको बयालीस में ऐड करना है, तो आपका आंसर क्या बन जाएगा एक सौ तेईस। एक सौ तेईस जो आपके पास ऑप्शन बी में है वो क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर सात का ऑप्शन बी वन टू थ्री क्या होगा आपका सही आंसर होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आठ देखें, क्वेश्चन नंबर आठ देखने की कोशिश करें, क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ का और फटाफट से सभी लोग कमेंट में मेंशन करें इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ को फटाफट से एक बार देखने की कोशिश करें। देखो क्वेश्चन नंबर आठ है अपने पास में नौ, सत्रह, तैंतीस और पैंसठ। देखें आगे क्या पद बनेगा, आगे आपको बताना है कि आगे इसका सही आंसर क्या होगा। जब हम इस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, सभी लोग कमेंट में आंसर करते रहे। देखो जब हम इसको ध्यान से देखते हैं इनके बीच का डिफरेंट कितना है आठ, इनके बीच का डिफरेंट कितना है आठ। आगे देखो, आगे देखते हैं इनके बीच का डिफरेंस तैंतीस में से माइनस सत्रह करना है आपको, तैंतीस में से माइनस सत्रह करना है तो इनके बीच का डिफरेंस सोलह। देखो यहाँ पे पैंसठ में से माइनस तैंतीस किया, अपने पास कितना बचा बत्तीस। तो अब आगे वाला आठ दूनी सोलह, सोलह तिया, मतलब सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस को गुणा करेंगे किससे दो से, तो कितना बढ़ जाएगा अपने पास में चौंसठ। चौंसठ को ऐड किया अपन ने पैंसठ में तो अपने पास में सही आंसर क्या हो जाएगा एक सौ उनतीस, जो अपने पास में ऑप्शन डी में क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी वाला क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर नौ देखने की कोशिश करें, क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा भाई। क्वेश्चन नंबर नौ देखने की कोशिश करें एक बार सभी लोग, क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर क्या होगा, छः, सत्रह, इसके बाद में उनतालीस, इसके बाद में है बहत्तर। आगे है क्वेश्चन मार्क, क्या होगा आगे वाला पद आपको बताना है। आपको कभी भी क्वेश्चन आए, अगर आपको क्वेश्चन देखने से अगर आपका लॉजिक लग रहा है, क्वेश्चन देखने से आपको समझ में आ रहा है कि इसका आंसर ये होगा तो आप कर सकते हैं, नहीं हो रहा तो आपको कुछ नहीं करना, स्टेप फॉर्म बनानी है। देखो इनके बीच का डिफरेंट कितना है ग्यारह, इनके बीच का डिफरेंट कितना है ग्यारह, इनके बीच का डिफरेंट कितना है बाईस, इनके बीच का जो डिफरेंट है वो कितना हो जाएगा, इनके बीच का डिफरेंट कितना हो जाएगा तैंतीस। तो आगे डिफरेंट कितना आएगा चौवालीस, चौवालीस, बहत्तर में चौवालीस ऐड करेंगे अपन, बहत्तर में ऐड क्या करेंगे अपन, चौवालीस, तो क्या बन जाएगा अपने पास में 116, 116 बन जाएगा, जो अपने पास में कहाँ है, ऑप्शन डी में क्या हो जाएगा भाई आपका, ऑप्शन डी क्या हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 9 का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर 10 को देखने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर 10 देखें भाई, क्वेश्चन नंबर 10 देखें और फटाफट से सभी लोग क्वेश्चन का आंसर मेंशन करने की कोशिश करें। क्वेश्चन नंबर 10 को ध्यान से देखना भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 आपसे कह रहा है कि 138, 138, 161, 185, 210, आगे वाला जो पद होगा वो क्या होगा, आगे वाला यहाँ पे डिफरेंट बन रहा है 23 का, यहाँ पे डिफरेंट बन रहा है 24 का, यहाँ पे बन रहा है 25 का, तो आगे डिफरेंट कितने का बन जाएगा, 26 का। जब हम 210 में 26 जोड़ेंगे तो अपने पास में सही आंसर क्या हो जाएगा, 236। 236 जो आपके पास ऑप्शन बी में है वही क्या होगा आपका सही आंसर हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखने की कोशिश करें, क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 देखने की कोशिश करें आप लोग, क्वेश्चन नंबर 21 देखने की कोशिश करें और फटाफट से सभी लोग इसका कमेंट में आंसर मेंशन करें। क्वेश्चन नंबर 21 को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 को ध्यान से देखिए और बताइएगा कि क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर क्या हो जाएगा। देखो समझना, इनके बीच का डिफरेंट कितना है 6, इनके बीच का डिफरेंट 6, तो फिर आगे क्या है 6, आगे कितना डिफरेंट बढ़ेगा 6 का, तो 20 में अगर ऐड किया मैंने 6 तो कितना बन जाएगा ऑप्शन बी 26, ऑप्शन बी क्या बन जाएगा मेरा सही आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, फटाफट से क्वेश्चन नंबर 22 को सोल्व करें भाई। क्वेश्चन नंबर 22 को देखने की कोशिश करें, क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर क्या हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 22 को देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 22 को जब आप ध्यान से देख रहे हैं आपके पास सीरीज है 4 7 11 16 22 और आगे है क्वेश्चन मार्क, क्या हो जाएगा। देखो बीच का डिफरेंट देखिएगा कितना है, इसके बीच का डिफरेंट, इनके बीच का डिफरेंट कितना है भाई 3 का, इनके बीच का डिफरेंट कितना दिया है आपको 3, आगे कितना डिफरेंट है 4, फिर आगे कितना है 5, आगे कितना है 6, आगे कितना है 6, तो आगे कितना बनेगा डिफरेंट 7 बनेगा, 22 में 7 ऐड किया 29, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 22 क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 23 को देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 23 को देखिएगा और फटाफट से सभी लोग क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 का कमेंट में आंसर करें। क्वेश्चन नंबर 23 ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 23 को बताना है ध्यान से क्या इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 23 का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 को ध्यान से देखिएगा क्या इसका आंसर होगा।
देखो दो, आठ, सोलह, छब्बीस और अड़तीस, आगे है क्वेश्चन मार्क। आपसे पूछा डिफरेंट, देखिएगा कितना डिफरेंट है छह का, कितना डिफरेंट है इनके बीच में आठ का, आगे देखिएगा कितना है डिफरेंट दस, आगे कितना बनेगा बारह, आगे कितना बनेगा चौदह, अट्ठाईस, अड़तीस में अगर हम ऐड करेंगे कितना, अड़तीस में ऐड किया हमने चौदह, अड़तीस में चौदह ऐड किया तो अपना आंसर क्या हो जाएगा बावन, जो अपने पास ऑप्शन सी में क्या है सही आंसर, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बावन, फिफ्टी टू इसका क्या हो जाएगा मेरे भाई सही आंसर। क्वेश्चन नंबर चौबीस को देखें और सभी लोग फटाफट कमेंट में आंसर करें। क्वेश्चन नंबर चौबीस को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, बीस, तेईस, चौबीस, आपको बताना है सही आंसर क्या होगा, आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। पंद्रह, सोलह, उन्नीस, बीस, तेईस और चौबीस, चौबीस ये आपके पास सीरीज है। आगे आपसे पूछा है क्या होगा, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को। एक का डिफरेंट, तीन का डिफरेंट, एक का डिफरेंट, तीन का डिफरेंट, एक का डिफरेंट, आगे कितने का डिफरेंट बनेगा तीन का। चौबीस में तीन ऐड किया, ऑप्शन ए सत्ताईस क्या हो जाएगा मेरे भाई सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौबीस का आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए सही आंसर होगा सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन क्या हो जाएगा इसका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस को ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस को ध्यान से देखिएगा, चार, ग्यारह, अट्ठारह, पच्चीस, बत्तीस और उनतालीस, आगे आपसे पूछा है क्वेश्चन मार्क, आगे आपसे पूछा है क्वेश्चन मार्क, क्या हो जाएगा भाई सही आंसर। फटाफट से सभी लोग कमेंट में आंसर करें, कमेंट में आंसर करते रहें, सेशन को लाइक करें, सेशन को लाइक करें, शेयर करें, सेशन को लाइक करें, शेयर करें। और आपको बताना है आगे क्या हो जाएगा। देखिएगा भाई इनके बीच का डिफरेंट कितना है सात का, इनके बीच का डिफरेंट कितना है सात, आगे क्या बन रहा है अपना पैटर्न सात, आगे क्या पैटर्न बन रहा है सात पैटर्न बन रहा है। उनतालीस में प्लस कितना किया मैंने, उनतालीस में प्लस सात किया, कितना बन गया मेरे पास में ऑप्शन छियालीस, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा मेरे भाई सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा छियालीस प्लस सेवन वाले क्या चल रही है इसमें सीरीज प्लस सेवन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस को ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर पच्चीस है तीन, पाँच, नौ, पंद्रह और तेईस, ये आपके पास है। आगे आया आपका क्वेश्चन मार्क, बताना फटाफट से बताइएगा, कमेंट में आंसर करें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का क्या हो जाएगा भाई, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का कमेंट में आंसर करें। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, छब्बीस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस का बताइएगा, क्वेश्चन नंबर छब्बीस का बताइएगा आंसर क्या होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस का बताइएगा, देखिएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो देखिएगा छब्बीस में देखो पैटर्न क्या बन रहा है, यहाँ पे डिफरेंट दो, दो का डिफरेंट है क्या, ठीक है, यहाँ पे डिफरेंट चार, इनके बीच में कितना है छह, आगे क्या बनेगा आठ, आगे कितना बनेगा दस, लास्ट अपने पास है तेईस, तेईस में ऐड किया कितना दस, अपने पास में कितना बन गया तैंतीस, जो अपने पास में ऑप्शन बी में है, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा मेरे भाई सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को ध्यान से देखिएगा क्या हो सकता है भाई, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस ध्यान से देखना।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 28 आपसे कह रहा है 5 6 8 11 15 20, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आएंगे आगे, आगे थोड़े और अच्छे वाले क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप एंड तक बने रहिएगा हमारे साथ में, एंड तक हमारे साथ में बने रहिएगा, क्योंकि और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आने वाले। क्वेश्चन नंबर 28 फटाफट से सभी लोग कमेंट में इसका आंसर मेंशन करें भाई। ठीक है, देखिएगा पैटर्न समझना, इसके बीच में डिफरेंट एक, आगे कितना दो, आगे कितना है तीन, आगे कितना है चार, आगे कितना है पांच, आगे डिफरेंट कितने का आ जाएगा छह का, आगे डिफरेंट कितने का आ जाएगा छह का, बीस में से प्लस छह किया तो कितना बन रहा है छब्बीस बन रहा है, जो मेरे पास ऑप्शन सी में है, मेरे पास कहाँ पे है ऑप्शन सी में है, जो मेरा क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा। भाई क्वेश्चन नंबर उनतीस को ध्यान से देखें, क्वेश्चन नंबर उनतीस को ध्यान से देखें और कमेंट में इसका आंसर जरूर मेंशन करें। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिएगा, क्वेश्चन नंबर उनतीस आप देखिएगा और बताइएगा कि क्या इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस का बताइएगा क्या इसका सही आंसर हो जाएगा। एक तीन छः दस, एक तीन छः दस आपसे पूछा क्वेश्चन मार्क, देखो पैटर्न समझो, दो डिफरेंट तीन, यहाँ पे डिफरेंट कितना चार, तो आगे कितना बन जाएगा पाँच, दस में पाँच ऐड किया पंद्रह, ऑप्शन सी क्या हो जाएगा भाई सही आंसर हो जाएगा। ये बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चन हम कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक बेसिक क्वेश्चन है, आगे अच्छे लेवल वाले क्वेश्चन भी आएंगे भाई, आगे अच्छे लेवल वाले क्वेश्चन भी आने वाले। क्वेश्चन नंबर तीस देखो, क्वेश्चन नंबर तीस को ध्यान से समझना, नौ दस चौदह तेईस और उनतालीस आगे वाला आपको बताना है, आगे वाला क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस को ध्यान से समझना भाई, क्वेश्चन नंबर तीस को ध्यान से समझना, ये क्या कह रहा है देखिएगा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर तीस को ध्यान से समझें, कमेंट में फटाफट से आंसर मेंशन करते रहें। क्वेश्चन नंबर तीस, नौ दस चौदह तेईस और उनतालीस, नौ दस चौदह तेईस और उनतालीस बताइएगा। देखो नौ दस चौदह तेईस और उनतालीस, देखना आगे आपसे पूछा है डिफरेंट एक, डिफरेंट चार, डिफरेंट कितना है यहाँ पे चौदह तेईस नौ का, आगे कितना, देखो समझना पैटर्न को समझना, इनके बीच का डिफरेंट कितना है भाई तीन का, इनके बीच का डिफरेंट कितना है भाई पांच का, आगे कितने का बनेगा सात का, तो नौ और सात कितना हो गया सोलह, तो डिफरेंट कितने का बनेगा सोलह। और आगे देखना यहां तक तो सोलह का डिफरेंट था, ठीक है, ये पैटर्न अपन ने गलत कर लिया, ठीक है, एक बार वापस से रिपीट करते हैं अपन, वापस से एक चार नौ और सोलह, यहां तक तो इसी में दिया हुआ है, यहां तक तो इसी में दिया हुआ है सोलह, यहां तक तो इसी में दिया हुआ है सोलह। देखना ये आपको स्क्वायर लग रहे हैं क्या, देखो वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, तो आगे क्या बनेगा फाइव का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर का मतलब कितना हो गया पच्चीस, और उनतालीस में अगर मैं पच्चीस ऐड करूंगा, उनतालीस में मैंने ऐड किए कितने पच्चीस, चार और इतना क्या बना चौंसठ, चौंसठ मेरे पास कहाँ पे है भाई ऑप्शन डी, ऑप्शन डी में क्या है चौंसठ है, जो मेरा क्या बन जाएगा सही आंसर बन जाएगा भाई ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर इकतीस को ध्यान से देखिए, फटाफट से सभी लोग आंसर करें भाई। क्वेश्चन नंबर इकतीस को ध्यान से देखना, इकतीस देखें, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखें भाई और ध्यान से बताइएगा कि क्वेश्चन नंबर इकतीस का आंसर क्या हो जाएगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 31 को देखिएगा कि क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर क्या हो जाएगा। आपसे पास है आठ छियासी एक सौ पैंतीस एक सौ साठ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो आपके पास है पाँच छियासी एक सौ पैंतीस और एक सौ साठ, ये आपके पास पैटर्न है, आगे वाला आपसे पूछा है। देखो पाँच और छियासी के बीच का डिफरेंस इक्यासी, इनके बीच का डिफरेंस उनचास, इनके बीच का डिफरेंस कितना बन रहा है, इनके बीच का डिफरेंस कितना बन रहा है पच्चीस, इनके बीच का डिफरेंस पच्चीस, आगे क्या बनेगा। देखो इनको ध्यान से देखिएगा, नौ का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, तो आगे कितने का, तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, एक सौ साठ में नौ जोड़ूंगा, एक सौ साठ में नौ जोड़ूंगा, एक सौ उनहत्तर, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा मेरा, यहीं से सही आंसर हो जाएगा। देखो गैप, इनके बीच में जो गैप है वो क्या है, किसी ना किसी स्क्वायर्स की क्या है वैल्यू दे रखी है। देखो इनके बीच का इक्यासी, नौ का स्क्वायर, इनके बीच सात का स्क्वायर उनचास, इनके बीच पाँच का स्क्वायर पच्चीस, इनके बीच तीन का स्क्वायर नौ, ऐसा कुछ दिया हुआ है। बहुत बढ़िया, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिएगा कि बत्तीस का क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सही आंसर क्या हो जाएगा। फटाफट से सभी लोग क्वेश्चन नंबर बत्तीस का कमेंट में आंसर मेंशन करें। एक छिन सात छिहत्तर दो सौ सत्तानवे तीन सौ अठहत्तर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या कह रहा है, ध्यान से बताइएगा। सेम वही तो पैटर्न है, तेरह का स्क्वायर का गैप है। देखो सात, सॉरी एक बार वापस से देख लेते हैं इसको। देखो इसके बीच में क्या पैटर्न है देखिएगा, अपने पास दिया है सात एक सौ छिहत्तर दो सौ सत्तानवे दो सौ सत्तानवे तीन सौ अठहत्तर, आगे है क्वेश्चन मार्क। समझना इनके बीच क्या है, तेरह का स्क्वायर का गैप है। कितना गैप है, तेरह का स्क्वायर, वन सिक्सटी नाइन का गैप है, वन सिक्सटी नाइन का गैप है। इसके बाद में यहाँ पे है ग्यारह का स्क्वायर का गैप है, यहाँ पे है नौ की स्क्वायर का गैप है। तो आगे कितने का स्क्वायर बनेगा, तेरह ग्यारह नौ, सात का स्क्वायर क्या होता है उनचास, सात का स्क्वायर क्या होता है उनचास, उनचास में क्या ऐड करूंगा थ्री सेवन एट एट, ठीक है। ये कितना बन गया, ये कितना बन गया बारह चार सौ सत्ताईस। जो मेरे पास में कहाँ है ऑप्शन बी में क्या है चार सौ सत्ताईस, यही क्या हो जाएगा भाई आपका सही आंसर होगा। आज हमने कुछ क्वेश्चंस किए, कल की क्लास में हम और अच्छे अच्छे क्वेश्चन देखने वाले हैं। ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस थे, ये सीरीज के बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस थे, जो बिल्कुल टेन प्लस टू के जो बच्चे हैं जो सीईटी की तैयारी कर रहे हैं, बिल्कुल फ्रेश है, बिल्कुल जिन्होंने अभी तक इस टाइप के कोई क्वेश्चन नहीं किए हैं, उन लोगों के लिए ये क्वेश्चन है। और I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो अच्छा लगा, क्लास अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे दोस्तों, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। Thank you so much guys, thank you. आगे की जो क्लास होगी उसमें हम एक इसी टॉपिक के और अच्छे वाले क्वेश्चंस देखने वाले हैं कि इसके और अच्छे वाले क्वेश्चंस कहां से और किस टाइप से बनते हैं। Thank you so much guys, thank you.